हेलो बच्चों, welcome to amazing platform of Physics Wallah. मैं हूं अवंतिका, आपकी ENGLISH मेंटोर, और आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं have you thought of the verb have. ठीक है, ये एक्टिविटी बेस है, तो आप लोग, अ, आप लोगों को सिर्फ ये समझना है, ठीक है, की हॅव का यूज क्या है, आपण हॅव कसं यूज करतो हे बेसिकली ह्या लेसनमध्ये सांगितलेलं आहे. लेसन म्हणता येणार नाही, ॲक्टिव्हिटी बेस, अ, आहे हा, ठीक आहे. अ, तर how many times do you use the verb have in your conversation और रायटिंग? तुम्ही किती वेळा हॅव यूज करता? Try, try to keep an, try to keep a account of it for an hour और so. What do you find? तर आपण हॅव फार फ्रिक्वेंटली यूज करतो, ठीक आहे. जर तुम्ही ENGLISH कन्व्हर्सेशन किंवा रायटिंगमध्ये ऑब्झर्व केलं असेल तर हॅव खूप वेळा यूज होतं. आता ते कसं कसं यूज, अ, केलं जातं ते आपण पाहूया. Perhaps you have always thought of this versatile verb as an auxiliary verb. What is auxiliary verb or a helping verb as we call it? आपण ऑक्झिलरी वर्बला दुसरा वर्ड काय यूज करतो? Helping verb. The helping verb have is used to form what we call perfect tenses. For example, they have come. I had clean forgot, forgotten all about it. And to make negative sentences, they haven't come or I hadn't forgotten it. But as a main verb, it is used to mean much more than you think. ठीक है, तो अभी यहाँ पे सिर्फ, अ, हैव हम लोग ऑक्सिलरी वर्ब या फिर हेल्पिंग वर्ब के टाइम, अ, टाइप में जानते हैं, ठीक है. और हम लोग आगे पढ़ेंगे कि मेन वर्ब हैव भी होता है, मतलब हैव का use main verb, uh, as a main verb भी किया जा सकता है, ठीक है. For example, here are few examples we use very frequently. In the following sentences, have indicates possession or ownership of something. Possession या ओनरशिप मतलब क्या होता है कि अगर समझो आपको एक्सप्रेस करना है, आप लोगों को बताना है कि ये चीज़ मेरी है, ठीक है, तो वो पजेशन या फिर ओनरशिप हो गई. For example, my friend has a pet cat, okay, possession, माझ्या फ्रेंडकडं कॅट आहे, अ, ॲज अ पेट, ठीक आहे, तर ते काय झालं, ओनरशिप झाली, पजेशन झालं, ठीक आहे, की तो फ्रेंड को, अ, काय आहे, त्या कॅटचा, त्या मांजराचा ओनर आहे. I have a new pen, same thing कि ये मेरा पेन है, ये मेरा नया पेन है, ठीक है, अ, या फिर मेरे पास नया पेन है, ठीक आहे. म्हणजेच काय झालं, माझ्याजवळ नवीन पेन आहे किंवा माझा पेन नवीन आहे, ठीक आहे, माझा, मा-, माझ्याजवळ, ह्या गोष्टी काय झाल्या, ओनरशिप किंवा पजेशन एक्सप्रेस करतात. ये चीज़ें मैं, मेरा, ठीक है, तो ये चीज़ें क्या करती है, ओनरशिप या फिर पजेशन, मतलब, जो तुम्हारे कब्जे में चीज़ है, ठीक है, उसको बताती है, दर्शाती है। Do you have a cycle? Our school has six computers, again ownership. The municipality has six vans and two cars. ठीक है, तो ये सारे एग्जाम्पल्स किस चीज के हो गए? पजेशन या फिर ओनरशिप। ओनरशिप और पजेशन में क्या डिफरेंस है ये आप लोगों को मुझे बताना है। In some cases have is used to indicate relationships. Relationship के मामले में भी हैव यूज किया जाता है। For example, I have two sisters, मुझे दो बहनें हैं, ठीक है, मला दोन बहिणी आहेत, ठीक है। रिलेशंस एक्सप्रेस करने के लिए या फिर रिलेशनशिप बताने के लिए काय यूज केलं जातं? हॅव यूज केलं जातं। काही ठिकाणी रिलेशनसाठी पण हॅव यूज केलं जातं। Okay, the couple do not have children, त्या कपलला मूलबाळ नाही। ओके, तर इथं काय होतंय की मूलबाळ आणि त्या कपलचं रिलेशन सांगितलेलं आहे, म्हणजेच परत काय आहे, रिलेशनशिपसाठी आपण काय यूज करू शकतो? Have. I don't have a brother, मला भाऊ नाही, मुझे भाई नहीं है, ठीक है। फिर से क्या हो गया, रिलेशनशिप के बारे में मैं बता रही हूँ कि मुझे भाई नहीं है। We also use have to refer to eating और drinking. For example, we have breakfast at eight A M, म्हणजे काय, मी आम्ही आठ वाजता ब्रेकफास्ट केला, ठीक है। तर ब्रेकफास्ट जो खाने से या फिर पीने के रिलेटेड चीज़ें होती हैं उसके लिए भी हम लोग क्या यूज करते हैं, हैव यूज करते हैं। We have breakfast at eight A M, मतलब क्या है कि हम लोगों ने खाया, ब्रेकफास्ट खाया, ठीक है। हैव यहाँ पे ईटिंग बता रहा है, ईटिंग ये वर्ब को एक्सप्रेस कर रहा है। Have a slice of cake, मतलब केक का स्लाइस है वो लो, इतना नहीं है कि हे घे केक, केकचा स्लाइस, तो कशासाठी देतोय आपण, खाण्यासाठी देतोय ना, ठीक है। तो अगेन यहाँ पे क्या कर रहा है, ईटिंग हैबिट या फिर ईटिंग वर्ब दिखा रहा है, एक्शन दिखा रहा है। What would you like to have, tea और कॉफी? आता इथं ड्रिंकिंग आहे बघा, कारण टी और कॉफी वी कैनॉट ईट, हम लोग टी या कॉफी खा नहीं सकते, हम लोग पीते हैं, ठीक है। तो ड्रिंक ऑफर करने के लिए अगेन हैव यूज किया गया है। Can I have a glass of water please? Again पानी पीने के लिए, मतलब ड्रिंकिंग एक्शन है, तो यहाँ पे उसको एक्सप्रेस करने के लिए हैव यूज किया है, ठीक है। We also use have to refer to events, activities and experiences. For example, I am going to have a bath in the river.
अगेन किस चीज़ के लिए, एक्टिविटीज़ के लिए, इवेंट्स के लिए या फिर एक्सपीरियंसेस के लिए भी हम लोग हैव यूज करते हैं, ठीक है। For example, I am going to have a bath in the river, तो ये क्या हो गई, एक्टिविटी हो गई ना कि मुझे, अ, नदी में नहाना है, ठीक है, नदीमध्ये मला आंघोळ करायची आहे, तर ही काय झाली, ॲक्टिव्हिटी झाली। Let us have a party for your birthday, birthday party, तो बर्थडे पार्टी जो है वो क्या हो गई, इवेंट हो गया। The class has a short break at 11 A M. The class has a short break at 11 A M. Class का जो ब्रेक होता है वो eleven A M पे होता है और कैसा रहता है वो short break. Did, did you have a good time at the wedding? Again experience के लिए डि-, अ, शादी पे आप लोगों का टाइम कैसा था ये पूछने के लिए, मतलब टा-, अ, टाइम कैसा था मतलब कि, अ, शादी आप लोगों ने एंजॉय की या नहीं, वो इवेंट एंजॉय किया या नहीं, तो यहाँ पे एक्सपीरियंस पूछा गया है। I have a meeting this evening, ठीक है, एक्टिविटी, मुझे मीटिंग अटेंड करनी है, ठीक है, मुझे मेरी मीटिंग है ये शाम को, ठीक है, तो एक्टिविटीज़, इवेंट्स और एक्सपीरियंसेस के लिए हैव यूज़ किया जाता है। Okay, have is also use to refer to a medical और physical condition. For example, I have a headache. अगर तुम लोगों को कुछ प्रॉब्लम है फिजिकली या मेडिकली, ठीक है, तो हम लोग क्या करते हैं, हैव यूज करते हैं वो एक्सप्रेस करने के लिए। For example, I have a headache, मुझे सर में दर्द है, ठीक है, या फिर मुझे सर दर्द है, ठीक है, माझं डोकं दुखतं, ओके, किंवा मला डोकेदुखी आहे, ठीक आहे, तर आपण इथं काय यूज करतो, हॅव यूज करतो जर तुम्हाला मेडिकल किंवा फिजिकल काहीतरी कंडिशन सांगायची असेल तर। ही हॅज अ कोल्ड, त्याला सर्दी झाली आहे, उसको सर्दी हो गई है, ठीक है, तो यहाँ पे भी हैज यूज किया गया है। Grandfather had a heart attack, grandfather को हार्ट अटैक आया, ठीक है, ये फिर मेडिकल कंडीशन हो गई, ठीक है, तो उसके लिए भी हैव यूज़ किया जाता है। अभी आप लोग सोचोगे कि हैव तो यू, अ, हैव के बारे में है, ठीक है, तो हैज़ हैड क्या कर रहा है, तो आप लोग ही बताइए कि हैज़, अ, हैव हैड क्यों यूज किया गया है। In sentences where have is used as a main verb, it is always used in the simple present or past. The present continuous form is not used in such cases. We do not say, I am having a bicycle. Present continuous मध्ये कुठला फॉर्म यूज केला जात नाही, हैव फॉर्म यूज केला जात नाही। वी नेवर से कि I am having a bicycle. मेरे पास अभी आप लोग ही, अ, उसका मीनिंग ये करो कि he is having a cold, I am having a lot of homework, ठीक है, प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस के लिए हम लोग यूज नहीं करते, ठीक है। ये सिर्फ हैव मेन वर्ब, ये बात याद रखो कि used as a main verb, Main verb वो सिर्फ सिंपल प्रेजेंट और पास्ट में यूज किया जाता है। प्रेजेंट कंटिन्यूअस फॉर्म में have as a main verb use नहीं किया जाता, ठीक है। Similarly it is not used in the negative form as a main verb. Main verb वो कहाँ पे भी नहीं यूज होता निगेटिव सेंटेंसेस में भी। For example he hasn't a car या फिर आई हैवंट अ कोल्ड। यहाँ पे ये मेन वर्ब्स है पर यहाँ पे ये गलत है, ठीक है। To indicate the negative we use the auxiliary do. Auxiliary म्हणजे काय असतं, हेल्पिंग वर्ब असतं, की सेंटेन्सेसमध्ये एक मेन वर्ब असतो आणि ज्याला हेल्प करणारा दुसरा वर्ब असतो त्याला काय म्हणतो आपण, ऑक्झिलरी वर्ब. का तर तो हेल्पिंग वर्ब का असतो, तो सेंटेन्समधली ॲक्शन जी आहे ती चांगल्या प्रकारे समजवतो, ठीक आहे. Along with the main verb have, for example he doesn't have a car और I don't have a cold. तो यहाँ पे ऑक्सिलरी वर्ब डू का यूज किया गया है, ठीक है। कब, जब हैव को मेन वर्ब के फॉर्म में यूज किया है, ठीक है। तो यहाँ पे निगेटिव सेंटेंसेस इंडिकेट करने के लिए क्या किया गया है, डू का, अ, डू की हेल्प ली गई है फॉर, अ, मेन वर्ब हैव, ठीक है। Have fun exploring the uses of have. तो आप लोगों को मुझे क्या बताना है, now you have to tell me difference between, difference between possession and ownership, ठीक है। आप लोगों को मुझे कमेंट बॉक्स में ये कमेंट करना है, एक सेकंड। पोजेशन एंड ओनरशिप, ठीक है, difference between possession and ownership. तो आप लोगों को यहाँ पे क्या करना है, पोजेशन या फिर ओनरशिप। यहाँ पे सेंटेंसेस आप लोग देख रहे हो कि my friend has a pet cat, I have a new pen, do you have a cycle, our school has 6 computers, the municipality has 6 vans and 2 cars, ठीक है। तो ये इसमें तो पोजेशन कहाँ यहाँ पे दिया गया है, ओनरशिप का भी एग्जाम्पल दिया गया है, ठीक है। तो आप लोगों को ये दो एग्जाम्पल कंसिडर करके मुझे पोजेशन और ओनरशिप में डिफरेंस बताना है, ठीक है। आज के लिए यही तुम लोगों का होमवर्क है, ठीक है। कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करो और लेक्चर एंजॉय करो। Will meet in next session. Thank you.